What's up everyone, welcome back to the channel. This video is very special क्योंकि इसमें हम बात करने वाले हैं हमारे सभी स्टूडेंट से जो अब आ गए हैं क्लास टेंथ से क्लास इलेवेंथ में। उन्होंने कॉमर्स लिया है एज their stream और अब वो जानना चाहते हैं कि सर कॉमर्स में है क्या, किस तरीके से कॉमर्स में चीज़ें होती हैं, हमें कैसे अपनी पढ़ाई करनी है एंड मैनी मोर। तो आज की इस वीडियो में सब कुछ डिस्कस करेंगे अबाउट कॉमर्स। मैं कौन हूं आपको बताने वाला, सब कुछ बताने वाला हूं मैं इस वीडियो में। उसके साथ साथ हमें किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है और किस तरीके से हम कॉमर्स में एक्सेल कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से आप कॉमर्स में एक बहुत अच्छा करियर बिल्ड कर सकते हो और ये स्ट्रीम आपको लाइफ में बहुत आगे लेके जा सकता है। चलिए लेट्स बिगिन। तो बेटा जी, this video is going to be very informative as well as इसमें हम हर चीज डिस्कस करेंगे जो आपको नीड होती है जब आप क्लास इलेवेंथ में कॉमर्स लेते हो। ये वीडियो हमारे सभी सीबीएसई स्टूडेंट्स के लिए, आईएससी स्टूडेंट्स के लिए और अदर स्टेट बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए भी है जिन्होंने अपने लिए कॉमर्स को ऑप्ट करा है। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कस करना कि सर हो क्या रहा है स्पेसिफिकली फॉर सेशन 23 एंड 24, करेक्ट। सबसे पहले क्योंकि आप नए कॉमर्स में आए हो तो आप लोगों ने मुझे फर्स्ट टाइम देखा होगा, शायद आप लोग इस चैनल पे पहली बार आए हो, या फिर ऐसा हो सकता है कि आपके सीनियर्स ने रेकमेंड करा हो तो आप मुझे जानते होगे पहले से। तो हु एम आई, या आप इस चैनल पे क्यों रुको, या आपको इस चैनल पे क्या-क्या चीजें मिलती हैं, आप किस तरीके से भरोसा कर सकते हो। थोड़ा सा अबाउट माई सेल्फ, बहुत ज्यादा मैंने लाइफ में अचीव नहीं करा बट जितना भी है मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। I am one of the most trusted and most loved commerce educator in India. मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा फॉर्चुनेट समझता हूँ, हमें इतना ज़्यादा प्यार मिलता है बच्चों का। अगर हमारे कुछ स्टूडेंट्स जो ट्वेल्थ में आ गए हैं, ट्वेल्थ कर चुके हैं, देख रहे हैं तो कमेंट्स में ज़रूर बताना कि किस तरीके से इस चैनल ने आपकी मदद करी है। तो मैं काफ़ी फॉर्चुनेट फील करता हूँ कि बच्चे इतना प्यार करते हैं। Mentored millions of students India, उसके साथ साथ इंडिया के बाहर के बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो हमसे पढ़ के जा चुके हैं और आज अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे हैं, और अब आपको भी करना है इसी तरीके से। TEDx speaker, keynote speaker in top colleges of India, जितने भी हमारे टॉप कॉलेजेस ऑफ इंडिया है सब में जाके स्पीकिंग सेशंस हो चुके हैं। अगर आप मेरे Instagram पे जाओगे तो आपको सबकी क्लिप्स मिल जाएंगी, आप वहां से देख सकते हो। उसके साथ साथ, अ, 2017 में मैंने अपना यूट्यूब चैनल लॉन्च किया था। ऑफलाइन मैं पढ़ा रहा हूँ फ्रॉम 2014, तो अभी 2024 में it will be 10 years, but online 2017 से हम लोग पढ़ा रहे हैं और नेशन बिल्डिंग में अपना कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं। उसके साथ साथ 2022 में I was awarded as the national educator, national educator award मिला था 2022 में, एंड वो बहुत बड़ा एक मोमेंट था for me in my life. उसके साथ ये थोड़ी सी मेरी क्वालिफिकेशंस है, लॉयर, एंटरप्रेन्योर, पब्लिक स्पीकर और and most important a friend for you all. आप सभी के लिए एक दोस्त यही बनने की कोशिश करूंगा कि आपको हर तरीके से गाइड कर पाऊं और एक्सेल करवा पाऊं कॉमर्स स्ट्रीम के अंदर।
अब हम स्ट्रीम के ऊपर चलते हैं। कॉमर्स में सर है क्या क्या, this is the most important element जो आपके काम आने वाला है। अब देखो, अगर आप कॉमर्स ऑप्ट करते हो बेटा जी, तो सबसे पहले जो आपको चीज चाहिए होगी वो है हमारे पास लैंग्वेज। वो है हमारे पास लैंग्वेज, और लैंग्वेज में मैक्सिमम बच्चों के पास इंग्लिश ही होने वाला है। तो सबसे पहले जो आपको प्रिपेयर करना है वो इंग्लिश है, ठीक है। दूसरा सब्जेक्ट और कॉमर्स में जो सबसे बड़ा सब्जेक्ट, सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट माना जाता है वो है हमारा अकाउंटेंसी। अकाउंटेंसी को कंसिडर करा जाता है एज द किंग। और कॉमर्स में अगर आपने अकाउंटेंसी अच्छी कर ली तो समझो आपका फाइनेंस, आपका टैक्सेशन, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें आपको हेल्प रहने वाली है। तो अकाउंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अकाउंटेंसी पे तो बहुत अच्छी कमांड बनानी है जो हम मिलजुल के बनाने वाले हैं आने वाले टाइम में। बिजनेस स्टडीज, बिजनेस स्टडीज थोड़ा सा थियोरेटिकल है, बट आपकी जो अप्रोच है वो बहुत प्रैक्टिकल होनी चाहिए। यानी कि जो आपका सब्जेक्ट है वो तो थियोरी है, वो तो थियोरी ही है, लेकिन जो अप्रोच है वो काफ़ी प्रैक्टिकल होनी चाहिए। और मैं आपको उसी तरीके से पढ़ाने वाला हूँ। सर उस तरीके से हम कैसे पढ़ेंगे, हर चीज़ प्रैक्टिकली, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ एक टीचर के तरीके से नहीं, मैं सिर्फ और सिर्फ एक फ्रेंड के तरीके से नहीं, मैं आपको इस तरीके से पढ़ाता हूँ कि बिजनेसेस हम देखते हैं। हम, हमारे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो आज अपने लेवल पे बहुत अच्छे लेवल का बिजनेसेस कर रहे हैं। तो वो लोग जब मुझे अपनी प्रॉब्लम्स बताते हैं, हम डिस्कस करते हैं, तो हम बिजनेस को बहुत अच्छे से जानते हैं। तो हम बिजनेस को वैसे ही पढ़ेंगे सो दैट आप भी जब बिजनेस करो तो आपको बेसिक से ही प्रॉपर नॉलेज हो। तो सब्जेक्ट थ्योरेटिकल है लेकिन पढ़ेंगे हम काफ़ी प्रैक्टिकल। इकोनॉमिक्स की बात करें तो सबसे बढ़िया, सबसे इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट मुझे ये लगता है, the most interesting subject economics में आपके पास माइक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स, उसके साथ साथ इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट और स्टैटिस्टिक्स, ये चार चीज़ें होती हैं जो आपको इलेवन ट्वेल्थ में मिलजुल के पढ़नी है। मतलब इलेवेंथ में और ट्वेल्थ में मिला जुला के आपको माइक्रो मैक्रो इकोनॉमिक्स, उसके साथ स्टैटिस्टिक्स, उसके साथ इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट, चार चीज़ें हैं। दो आप इलेवेंथ में पढ़ोगे, दो आप ट्वेल्थ में पढ़ोगे, depending on your boards. Fifth subject आपकी इच्छा होती है कि आप कौन सा लेना चाहते हो। बहुत सारे बच्चे हैं जो मैथ्स के लिए जाते हैं, बहुत सारे बच्चे हैं जो हिंदी के लिए जाते हैं, कंप्यूटर्स आईपी के लिए जाते हैं, उसके साथ साथ ईपी एंटरप्रेन्योरशिप के लिए जाते हैं, कुछ बच्चे फिजिकल एजुकेशन के लिए जाते हैं। इसके अलावा भी पेंटिंग, बहुत सारे म्यूजिक, बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो आप यहाँ पे एक्सप्लोर कर सकते हो, एंटरप्रेन्योरशिप, लॉट मोर, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो चार सब्जेक्ट तो आपके कंफर्म्ड है, जो इंग्लिश हो गया, अकाउंटेंसी हो गया, बिजनेस स्टडीज है, इकोनॉमिक्स है। Fifth subject depending on your choice कि आप क्या लेना चाहते हो, किस तरीके से आप चीजें करना चाहते हो। अब as per new education policy हमारे पास चीज़ें धीरे धीरे इंप्लीमेंट हो रही हैं, तो अब ऐसा भी होगा कि ज़रूरी नहीं है कि यही हो। बच्चे आने वाले टाइम में, अभी तो ये चीज़ें सिर्फ प्रपोज्ड हैं, एक्चुअल में इंप्लीमेंट नहीं हुई हैं, बट आने वाले टाइम में बच्चा इसके अंदर भी, इसके अंदर भी सिर्फ अपने चॉइस के सब्जेक्ट्स ले पाएगा। तो काफ़ी चीज़ें फ्लेक्सिबल होने वाली हैं as per our new education policy, right. अब सर हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, कैसे पढ़ने वाले हैं, तो बेटा जी एक बात समझो, कि मैं आप लोग को क्या-क्या पढ़ाता हूँ। मैं आपको पढ़ाता हूँ अकाउंटेंसी, मैं आपको पढ़ाता हूँ बिजनेस स्टडीज, मैं आपको पढ़ाता हूँ इकोनॉमिक्स, और इस साल हम Class 11th के लिए लॉन्च करेंगे physical education as well. Physical education में लास्ट 2 ईयर्स से Class 12th को पढ़ा रहा हूँ and the response is so amazing. इतने सारे बच्चे हमारे पिछले 2 सालों से ही फिजिकल एजुकेशन के लेक्चर्स देख के एक्सेल कर रहे हैं, तो बहुत मज़ा आ रहा है। तो दिस ईयर हम लोग फिजिकल एजुकेशन भी कवर करेंगे फॉर Class 11th। तो हमारे लेक्चर्स आना शुरू हो जाएंगे आपके पास यूट्यूब पे बहुत जल्द। तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर देना। आप कौन से स्कूल में हो, कौन से सिटी में हो, ये मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में, और चैनल सब्सक्राइब कर दो जल्दी से, और वीडियो को सभी दोस्तों तक, सभी फ्रेंड, सभी रिलेटिव, सभी मेट्स तक शेयर कर दो, क्योंकि ये चैनल आपका सबसे अच्छा फ्रेंड होने वाला है। आई एम टेलिंग यू, जो आपके सीनियर्स हैं वो जानते हैं या आपने सीनियर्स से सुना होगा, this channel is going to be your best friend. हर तरीके से आपकी मदद करेगा ये चैनल। तो सब्सक्राइब बटन जल्दी से कर दो, उस पर जीएसटी नहीं लगता। तो English, accountancy, business studies, economics, ये सब हम कवर करने वाले हैं और आपको बहुत बहुत अच्छा लगेगा। सर थोड़ा सा सब्जेक्ट्स के बारे में बताऊँ ना, तो देखो जो अकाउंटेंसी है that is completely practical subject, आपको बहुत अच्छे से साथ साथ समझना है, खूब सारी प्रैक्टिस करनी है। बिजनेस स्टडीज़ के बारे में बता दिया, इकोनॉमिक्स के बारे में मैंने आपको बता दिया, हम अपने देश के बारे में, हमारी इकोनॉमी के बारे में जानेंगे। फिफ्थ सब्जेक्ट आपका कंप्लीटली ऑप्शनल है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या करना चाहते हो। इंग्लिश वही लिटरेचर है, राइटिंग पोर्शन है, इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें आप कवर करोगे, तो ये सब आपको देखना है। इसके बाद आप लोग को क्या करना है, हमारे और क्या-क्या रिसोर्सेज हैं जिनसे आप बेनिफिट ले सकते हो। तो हमारे रिसोर्सेज में गाइस आप लोग को थोड़ा सा एक छोटा सा काम करना है, वो क्या है, एक तो हमारी ऐप डाउनलोड कर लो आप। सबसे पहले तो हमारी ऑफिशियल ऐप जो डीसी के नाम से प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, अगर आप एंड्रॉयड यूजर हो, डीसी इज आवर ऐप। इसका कुछ ऐसा लोगो आपको अगर दिख रहा है, इस तरीके का लोगो आपको देखने को मिलेगा। ऐप डाउनलोड कर लो। सर ऐप डाउनलोड करने से क्या फायदा है? बेटा ऐप डाउनलोड करने से एक तो आपको सारा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, जो भी आपको अच्छे अच्छे नोट्स चाहिए वो सब आपको मिल जाएंगे। उसके साथ साथ हम बहुत सारे टेस्ट ऑर्गेनाइज कराते रहते हैं बच्चों के लिए, तो बच्चों के लिए सारे टेस्ट आपके अवेलेबल हो जाएंगे। उसके साथ साथ मैं बहुत सारे फ्री लेक्चर्स हमारे ऐप पे लेता रहता हूँ, तो फ्री लेक्चर्स बेसिक्स के हो गए वो सब। उसके साथ साथ हमारे ऑनलाइन कोर्सेज, पेड कोर्सेज भी हैं जो हमारी ऐप पे ही अवेलेबल रहते हैं। तो आप सबसे पहले क्या करो, सबसे पहले तो आप हमारी ऐप डाउनलोड करो, DeeCee app from, uh, For Android. अगर आप एक IOS यूजर हो, अगर आप IOS यूजर हो तो उसके लिए आपको डाउनलोड करना है the class plus app. Class plus app download करो। डाउनलोड करने के बाद वो आपसे Organisation code मांगेगा, तो Organisation code फिल कर देना NRQUG।
तो ये ऐप आपके लिए बहुत यूजफुल रहने वाली है, बहुत मदद मिलेगी यूट्यूब के साथ इसको कंबाइंड करके चलना, ठीक है। अभी हम स्टडी मटेरियल में नए नोट्स अपडेट करने वाले हैं, अगले एक हफ्ते में कर देंगे ताकि बच्चे अच्छे से पढ़ पाएँ, ठीक है। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो 01140848482। आपको कोई कोर्स रिलेटेड क्वेरी आ रही है, कुछ और दिक्कत आ रही है, तो आप इस नंबर पे कॉल करके हमारी टीम को रीच आउट कर सकते हो। इसके साथ बेटा जी हमारा टेलीग्राम चैनल, जो इंडिया का one of the biggest commerce Telegram channel है, I think the biggest one, Rajat Arora Chintu Chinti gang. Usually मैं बॉयज़ को चिंटू बोलता हूँ, गर्ल्स को चिंटी बोलता हूँ, आप समझ जाओगे। तो चिंटू चिंटी गैंग हमारा ज्वाइन करो, be a part of the community. और टेलीग्राम पे बहुत सारी यूजफुल चीज़ें हैं, सिमिलरली वही चीज़ें, study material, test, practice sheets, वो सब आपको यहाँ पे मिलने वाली हैं। तो Rajat Arora Chintu Chinti gang for class 11th, वो वाला ग्रुप आप ज्वाइन करना। ऑलरेडी नियर अबाउट 75,000 स्टूडेंट्स उसके अंदर हैं, तो ज्वाइन करो, कम्युनिटी ज्वाइन करो, इंडिया की बिगेस्ट कॉमर्स कम्युनिटी, और मज़ा आ जाएगा, मिलजुल के करेंगे। उसके साथ मेरे अदर सोशल मीडियाज़ अगर आप देखो तो Instagram मेरा Rajat Arora official फॉलो कर सकते हो आप, अगर आपको अच्छा लगे, मन करे। Linkedin पे प्रोफेशनल नेटवर्क के लिए Rajat Arora, अ, इसी तरीके से Snapchat पे Rajat underscore Arora one six one six, ये हमारा डीसी का पेज है, डीसी इज our Organisation, उसका पेज भी आप फॉलो कर सकते हो। एंड Rajat Arora के नाम से ही हमारा Twitter भी चलता है। तो ये सभी हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, अगर आप ज्वाइन करोगे तो हम मिलजुल के बहुत अच्छी चीज़ें करने वाले हैं। तो आने वाले 2 साल कॉमर्स के, उसके बाद आपका करियर, ये हम मिलजुल के बनाएंगे और अपनी लाइफ में एक्सेल करेंगे। This is my assurance. बस आपको और मुझे, हमें मिलके एक ऐसा कॉम्बिनेशन बनाना है जो कि बेस्ट कॉम्बिनेशन हो, और वो हम फॉर श्योर करने ही वाले हैं। अगर आपकी क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं तो हमारे लेक्चर्स ऑलरेडी अपलोडेड हैं, आप देखना शुरू करो, और मैं नए लेक्चर्स लेके आपके पास आ रहा हूं बहुत बहुत जल्द। I am gonna see you all super soon guys. Till then all the very best. खूब मेहनत करो, चैनल सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो सभी के साथ शेयर करना। मिलता हूं बहुत जल्द। Take care, bye bye.